नमस्कार में बॉबी जा, MNS न्यूज लाइफ में आप सभी का सफागत आए देखते हैं आज की बड़ी खबर राहुल गांदी के रोड शो में लगे चौकिदार प्योर है उनका आना शेयर है के नारे देश में इन दिनों चुनावी माहुल गरम है, राज़ितिक पार्टी अपनी जीत के लिए प्रचार में जानफूक रही है इस बीच पार्टी के प्रचार के लिए राहुल गांदी जारखन के धनबाद में पहुँचे जहां राहुल ने रोड शो किया लेकिन इस बीच एक ऐसे खबर सामने आई है जहां रोडशो के दोरान राहूर को और सहज स्थिती का सामना करना पड़ रहा है दरसल रोडशो के दोरान चौकिदार बे और है उनका आना शेवर है के नारे सुनाई दिये कौंगेस अधेक एक खुले वाहन में सवार थे और अपने हाथ हिला हिला कर लोगों का अभिनांदन कर रहे थे इस दोरान जब कौंगेस खारे करता चौकिदार चौकिदार चौह है के नारे लगा रहे थे तो सड़के की नारे और घेरो की छत पर खड़े लोग नैंदर मोदी जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे हालाकि रावल ने इन्हें अनसुना करते रोडशो करते आगे बढ़ गए लंदन कोट ने दीसरी बार की भगोडा निरव मोदी की जमानत याचिका खारिज पंजाब नैशनल बैंक में दो अरब डॉलर की धोखा धड़ी और मनी लोर्णिंग के आरोपी निरव मोदी को लंदन कोट ने फिर एक बार जटका लगा है दरसल बिटेन की एक आदानत ने भगोडे हीरा कारोबारी निरव मोदी की जमानत याचिका बुद्वार को लगा दार तेसरी बार खारिज कर दी लंदन कोट ने मोदी के वकीलों ने जमानत राशी को बढ़ा कर दूगुनी 20 लाग पाउंड करने की पेशकर्ष की साथ ही उन्होंने कहा कि वह लंदन स्थीद अपने फ्लैट में 24 घंटे की नजरबंदी में रहने के लिए तयार है इन सब दलीलों के बावजूत नियाधी समत नहीं हुए और मोदी के बेल को रिजक्ट कर दिया गया इसके साथ ही अब नीरव को 30 मई को कोट के सामने पेश होना होगा तो MNS News Lab की खबर देखनी के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS इंदी आप डाउनलोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद